हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैट्रिमोनियल केसेज में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है और जहां पर हस्बैंड खुद को फंसा हुआ पाता है, यानी कि मेंटेनेंस, उस पर मैं बात करने वाला हूं और आपको एक लेटेस्ट judgement भी बताने वाला हूं। और दोस्तों, ऐसा मेरा एक पर्सनल एक्सपीरियंस में भी हाल ही में रहा है और सेम उसी सिचुएशन पे अभी ये judgement भी मेरे को पढ़ने को मिला। देखिए दोस्तों, मेंटेनेंस को लेकर के हस्बैंड पक्ष वैसे परेशान रहता है, अलग अलग कारण होते हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि उसको लगता है कि वाइफ ने अपनी जिम्मेदारी तो निभाई नहीं, दो चार दिन ही रही है और मेंटेनेंस मांग रही है। कई बार ऐसा होता है कि आपका सैलरी पैकेज बहुत बड़ा होता है और उसको बैठ करके लॉटरी लग जाती है। यदि आपकी सैलरी दो लाख है, कल एक मामला था, दो लाख रुपए से ऊपर उनकी सैलरी थी, साठ हज़ार रुपये पर मंथ जो है लड़की का मेंटेनेंस बंधा हुआ है, उसको और क्या चाहिए। तो कहने का मतलब इस तरह की चीज़ें भी बहुत सारी हो जाती है और आदमी बहुत परेशान रहता है, ऑलरेडी बहुत परेशान रहता है। अभी ये judgement, इसको आप सुनेंगे तो आपको लगेगा कि शायद परेशानी और बढ़ रही है। देखिए, अभी कुछ समय पहले एक मेरे क्लाइंट भी नहीं कहूँगा, फ्रेंड कह लो या यूट्यूब पे मुझे देखते थे, कोर्ट में मेरे को मिले, पहचाना और बताया कि सर मेरे भी इसी कोर्ट में जो है केस चल रहे हैं और मैं आपकी वीडियोस देखता हूँ। बातचीत हुई, फेस से एक दूसरे को पहचानने लगे, एक दो बार फिर मिले तो नमस्ते करते थे। अभी एक बार वो मुझे मिले तो बड़े खुश। मैंने कहा जी क्या हो गया? बोले सर मेरा 125 CrPC का जो वाइफ ने केस डाला हुआ था वो डिसमिस हो गया, बहुत बढ़िया हो गया, अब सिर्फ एक ही केस रह गया 498 का। मुझे भी काफ़ी खुशी हुई क्योंकि कहना था उनका कि भाई फॉल्स फैक्ट्स पे था सारा। मैंने ठीक है चलो खत्म हो गया ये केस। अब दोस्तों यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही मामला था कि जो वाइफ का 125 CrPC का केस था वो पर्टिकुलर ग्राउंड पे कोर्ट ने खारिज कर दिया था। लेकिन दोस्तों इसके पीछे ट्विस्ट है जो मैं आपको आज के इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ, वो क्या है, और आप आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा, पूरी बात को समझिएगा, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान लय हानि और नुकसान। और अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें ताकि इस चैनल पर आने वाली सभी वीडियोज की निरंतर जानकारियां आपको मिलती रहे। केस ऐसा था कि वाइफ ने अपने हस्बैंड पर 125 CrPC में केस डाला और मेंटेनेंस मांगा। मेरिट पर कुछ पर्टिकुलर ग्राउंड के आधार पर उसकी जो मेंटेनेंस की पिटीशन थी वो कोर्ट ने खारिज कर दी, यानी 125 CrPC उसका डिसमिस हो गया। आफ्टर सम ईयर्स, कुछ समय के बाद उसने फिर से 125 CrPC का एक केस डाला और उस केस को जो है अलाउ कर दिया गया। जो हस्बैंड था वो उसके खिलाफ डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में गया और एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज ने क्या किया, उसका जो केस था उसको फिर से खारिज कर दिया। और अब जो पत्नी थी वो हाई कोर्ट में आई थी और हाई कोर्ट इस पूरे मामले को देख रहा था। हाई कोर्ट के सामने हस्बैंड ने अपना रखा कि भाई इसने पहले भी 125 CrPC का केस डाला तो डिसमिस हो गया, अब ये फिर 125 CrPC का केस डाल रही है दोबारा से, और इसको भी एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज साहब ने डिसमिस कर दिया। अभी ये हाई कोर्ट में आई है। तो पति के आर्ग्यूमेंट थे कि जब एक बार ऑलरेडी मेरिट पर उसका केस खत्म हो चुका है दोबारा वो सेम केस नहीं कर सकती है। और ऐसे जिस मामले का मैंने आपको उदाहरण दिया था वहां भी सेम था। अगली बार मुझे जब वही मिले कोर्ट में तो मुझे कहने लगे कि सर ऐसा है, मेरी वाइफ ने तो 125 CrPC का केस दोबारा डाल दिया। वैसे कानून यह है कि अगर आपका केस एक बार खारिज हो गया तो फिर आप सेम केस दोबारा नहीं डाल सकते, लेकिन यहाँ पर हाई कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि जो पत्नी का केस खारिज हुआ था वो कुछ पर्टिकुलर ग्राउंड्स के आधार पर हुआ था। अभी वो दोबारा अगर केस लेकर के आ रही है तो अभी तक स्थितियां बदल चुकी हैं, परिस्थितियां बदल चुकी हैं और मेंटेनेंस परिस्थितियों के आधार पर होता है, यानी कि उस वक्त परिस्थितियां कुछ और थी, उनके आधार पर उसको मेंटेनेंस नहीं मिल सकता था। एक उदाहरण के लिए मान लेते हैं उस समय पे वो जॉब करती थी, इसलिए उसका मेंटेनेंस खारिज हुआ। आज के समय पे वो जॉब नहीं करती है तो उसका मेंटेनेंस अलाउ होना चाहिए। मतलब ये सिर्फ एक उदाहरण है, कहने का मतलब इस प्रकार का परिस्थितियों में चेंज हो सकता है। तो मेंटेनेंस के केस में Res Judicata इस तरह से लागू नहीं होता है और पत्नी का ये जो सेकंड बार मेंटेनेंस का केस है ये मेंटेनेबल होगा और हाईकोर्ट ने इसको अलाउ कर दिया। तो दोस्तों इस प्रकार से अब आप ये कह सकते हैं इन शॉर्ट इसका पूरा निचोड़ कि यदि पत्नी का मेंटेनेंस का केस वो एक बार आप खारिज भी करा देते हैं तो उसके कुछ समय के बाद वो दोबारा से नई परिस्थितियों के आधार पर फिर से आपके ऊपर मेंटेनेंस का केस डाल सकती है। तो डेफिनेटली ये आप लोगों के लिए नहीं, हस्बैंड के लिए परेशानी वाली बात है कि फिर इस तरह से तो मेंटेनेंस का केस आपको अभी खत्म कर ही नहीं सकते। एक बार पूरा ट्रायल लड़के जीत भी लोगे तो दोबारा से मेंटेनेंस का केस आ जाएगा, फिर आप दोबारा ट्रायल लड़ेंगे और आपको पता ही है कि इंटरिम तो वैसे भी लगता ही लगता है हर मामले में। तो कुल मिलाकर के बाहर आने का सॉल्यूशन Maintenance Case में तो बंद होता हुआ दिखाई पड़ता है। दोस्तों इस Judgement का लिंक भी आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप इस पूरे मामले की जानकारी ले सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.